नमस्कार बिमान सीराट और डिजाना हल्चर में आप सबी का स्वागत हैं आगे पढ़ने से पहले देखते हैं नगर के प्रमुख हल्चले नगर निगम द्वारा पिछले साल से बनाई जा रही सडक आज तक नहीं हो पाई पूरी बिजबारिश में नगर निगम ने फिर से शुरू कर दी सडक की खुदाई रवास्यों ने जताई आपत्ती नगर में वेद अवेद तथा अविक्सित कोलोनियों में बिना अनुमती अवेद भवन निर्माण के सर्वेहेतू निगमायक सोमना जारे निकिया टीम का गठन वाट नमबर तीस में भी भाश्पा प्रत्याशी निर्विरोध निर्वाचित हो जाने पर विधायक चेतने काश्यप ने मुँ मिठा कर दी बधाई नगर निगम द्वारा पिछले साल से बनाई जा रही सडक आज तक पूरी नहीं हो पाई वही बीच बारिश में नगर निगम को अधूरी सडक की याद आई और लोगों के घरों के सामने फिर से खुदाई करना शुरू कर दिया जिसकी वज़ा से लोगों ने आपती जता कर कहा कि बारिश के बाद ही सड़क निर्मान करे तो जादा बहतर होगा उक्तमामला शहर के मद्दे स्थीत पोश कॉलोनी शास्त्रिनगर का है यहाँ पर पिछले वर्ष से ही सड़क निर्मान का कारी चल रहा है जो आज तारिक तक नगर निगम ने पूरा नहीं किया वही निगम चुराओं को देखते हुए नगर निगम को वापस सदूरी सड़क की याद आई और बीच बारिश में ही लोगों को अपने बाउंडरी वाल के साथ ही घर के बाहर लगे उध्यान को हटाने के निर्देश दिये शेत्री रवास्यों ने निगम के आदेश का पालन करना भी शुरू कर दिया लेकिन उनके मन में यह पिड़ा थी कि पिछली भारवी हमने बाउंडरी वाल और अपने घरों के आगे लगे पेवर ब्लोक हटा दिये थे जिसकी वज़े से कीचड़ और पानी उनके घरों में भरा गया था लेकिन उक्त समय भी सड़क का निर्मान नहीं हुआ और पूरी बारिश लोग परिशान होते रहे वहीं एक बार फिर बारिश के मौसम में नगर निगम के अधिकारियों को अधूरे सड़क निर्मान की फिर याद आई और उन्होंने लोगों के बांडरिवाल तोडने और अतिक्रमन हटाने के निर्देश दिये जिस पर शेती रहवासियों ने आपती जताते हुए सड़क निर्मान बारिश के बात करने का निर्म अधिकारी एवं जन प्रतिनिदियों से किया शेतिरह वासियों ने बताया चितन जी के प्रयास दो से और यहां के स्थानी देताओं के सहों से बॉट्षेलों के सहों से यहां के रोड़ छोड़ी हुई। जिसके में ब्यक्त खूशी है। लेकिन यह बरसात में काम चलू कर रहा है। बरसात में पिछली वर्शा का भी सड़क को भी इती जिसकी अच्छा पने बारिषबाद काम चाहले की तो अच्छी बात है अच्छी बात है तो जाएंगे एक तो इस का्पार से कीचल पिछली बार बार भी हम लोगों ने तीन बार रोड खो दी ये तिन बार इस में तीचल हुआ जुस पकार से हमको परिशानी हुई रिजल्ट कुछ ने मिला मतलब क्या निकला ये अच्छा रोड को चरस्ता मिला हमको हमारी विवस्था करने पोड़े पानी के समस्या हो गए पानी को इस समस्या पाइब फुट जानी है इस पकार से यह होना है तो जो भी है उस विवस्था को देखकर समझ करता रहे आगे की समस्याओं को देखकर करें आए यह अंगल क्या माम पिछले साल से खुरी हुई है सड़क हां यह तो जो पिछली बार हुआ था ना रोल बनान परित्म जाके तो यह बंद हुआ उसके बाद यह ट्रेंपरिली विवस्था जो हम लोगों ने करी अपने अपने तरीके से गिट्कें डल वगये विव्वय मतलब था सिर्पर बोज आया खर्च आया इक आर्थिक बोज उखाना पड़ा हम लोगों को पाइपलाई ने सारी निगमायूक्त सोमना जार्या ने टीम का गठन किया अपने अपने क्षेत्र में अवेद निर्मान का सर्वे कर साथ दिवस में प्रत्य कॉलोनी वाइस प्रमान सहीत प्रति वेदन प्रस्तुत करने के निर्देश दिये निगमायुक्त ने नगर में वेद अवेद तता अविक्सित कालोनियों में बिना अनुमती अवेद भवन निर्मान के सर्वे हितू, कारिपालन यंत्री जी के जैस्वाल, सायक यंत्री श्याम सोनी, अन्वर कुरेशी, राजेंदर मिश्रा, उप्यंत्री, राजेश कहीं. कि और वहां और अवाम गशा भव जो दान की चाहिये, बिस मिश्रावा दिल हो दिल हो, नो झाल जिल हुआ है, समुटी देशकर्ण भी शावबरान करें लेखे यह एक सर्था ये, एक सर्था प्रतलाम नगर निगम के वाड नमबर 30 में भाश्वा प्रत्याशी निर्विरोद निर्वाचीत हो गए है शभाना खान के निर्विरोद निर्वाचीत होने पर विधायब चेतनिक आशब ने मुँ मिठा कर बधाई देने के सार खुश्बगुच भेट किया अभी तक तो पंच सरपंच के निर्वाचन में निर्विरोद की बात आ रही थी लेकिन अब अरतलाम नगर निगम के वाड नमबर 30 में भी भाश्वा प्रत्याशी निर्विरोद निर्वाचीत हो गए है नाम वापसी के दिन कॉंग्रेस की प्रत्याशी ने अपना नाम वापस ले लिया ऐसी इस्तती में भाजपा उमिद्वार निर्विरोध निर्वाचित हो गए हाला कि परिणाम वाले दिन ही उन्हें निर्विरोध निर्वाचित होने का फ्रमान पत्र दिया जाएगा नाम वापसी के दिन ही कॉंग्रिस की प्रत्याशी ने अपना नाम वापस ले लिया खास बात यह रही की वोट नमबर 30 में केवल दो ही प्रत्याशी थे अब यहां की जनता केवल महापोर को ही वोट देगी शवाना खान के निर्विरोध निर्वाचित होने पर विधायक चेतनेकाश्यप ने मुह मिठा करा कर पुश्पगुच दिया इस अवसर पर शेरु पठान चुनाव संयोजक्त मनोहर पोर्वाल पूर्व महापोर शेलिंद्र डागा सहीत पार्टी कारे करता उपस्तित रहे शेहर विधायक चेतनेकाश्यप ने जानकारी देते हुए बताया। महापोर के साथ में अन्य सीटों पर भी बहुत ताकस से जीतेंगें और सबसे बड़ी उपलब्दी एक मुस्लिम महिला हमारे भारती अंता पार्टी के निरूरो प्रत्यासी के रूप में सामने आई है और आपने उन्हें उनकी जो कारे शेली है वे महिलाओं के लिए महिल अब बारी छुटे से ब्रेक की इसी के साथ प्लोट भी उपलब्द हैं साइट विजिट के लिए संपर्ख करें मुबाइल नंबर 91799709068894-68989887161-8737-83186-44057-700456734 ओफिस माव विंधिवासीनी प्रीम सिकीत क्रिवेणी कनेरी रूर निव जाबवा टुलेल पुलिस लाइन के आगे रतला श्रीवीसा पौर्वाल जेन श्वेतांवर टीर्थ सागोदिया ट्रस्ट के चुनाव संपन्न हुए चुनाव में श्रीवासा पोरवाल जेन श्वितामबर तीर्थ सागोदिया ट्रस्ट के पांचो ट्रस्टी निर्विरोथ चुने गए आये में हौल राजेन नगर में आयोजी तीर्थ की विशेश साधरन सभा में निर्वाचन अधिकारी बीपी कौशिक द्वारा चुनाव संपन करवाया गया जिसमें अशोक जेन चोटाला चंदर प्रकाश पोरवाल धन पाल पोरवाल विक्की कुमार पोरवाल और मुकेश संथ कि वाला के निर्व रोत्क निर्वाचन की घोशना की गई मंगयी अ ये वाबा वर्पानी 22 अमरनाथ जी की यात्रा पर अपने भक्तों के साथ रवाना हुए यात्रा पर जाने से फोरें महार्ती का आउजन किया गया अमाज सेवी का कविता व्यास बर्फानी सेवा मंडल के जिला उपाध्यक्ष राजेंदर रवी राश्परमार युवा मंच के रवी भाई राजेंदर कसेरा आनंद पालीवाल महेश भक्त आदी ने बाबा साब को पुष्प महला पहना कर आशिरवाद लिया दत भूले नात मंदिर पर धोल धमा के आतिश बाजी की गई बर्फानी तपस्या स्थल पर धोल धमा के आतिश बाजी की गई आज के लिए बस नहीं तक फिर मुलाकात हो गई नहीं सूर्ख्यों के साथ तब तक के लिए नमसकार नगर निगम द्वारा पिछले साल से बनाई जा रही सडक आज तक नहीं हो पाई पूरी बिजबारिश में नगर निगम ने फिर से शुरू कर दी सडक की खुदाई रवास्यों ने जताई आपत्ती नगर में वेद अवेद तथा अविक्सित कोलोनियों में बिना अनुमती अवेद भवन निर्माण के सर्वेहेतू निगमायक सोमना जारे निकिया टीम का गठन वाट नमबर तीस में भी भाश्पा प्रत्याशी निर्विरोध निर्वाचित हो जाने पर विदायक चेतने काशप ने मूह मिठा कर दी बधाई झाल